JTC holiday प्रस्तुत करता है 11 Jyotirling दक्षिण भारत के साथ। गुजरात। डाकोर मुख्य मंदिर एक किले की दीवार से घिरा हुआ है। डाकोर के मुख्य बाजार के बीच में पवित्र झील गोमती के तट के पास स्थित है। मंदिर आठ गुंबदों और 24 बुर्जों से ढका है, जिसमें केंद्रीय गुंबद 27 मीटर की ऊंचाई तक पहुंचता है। मध्य प्रदेश। शिवपुरी ओंकारेश्वर शिव को समर्पित एक हिंदू मंदिर है। ये शिव के बारह प्रतिष्ठित Jyotirling मंदिरों में से एक है। सदियों पहले भील जनजाति ने इस स्थान पर लोगों को बसाया था और अब ये स्थान अपनी भव्यता और इतिहास के लिए प्रसिद्ध है। नर्मदा नदी, जिसे रेवा भी कहा जाता है और जिसे पहले नर्मदा के नाम से भी जाना जाता था या निर्बुड्डा के रूप में जाना जाता था, भारत की पांचवीं सबसे लंबी नदी और सबसे लंबी पश्चिम की ओर बहने वाली नदी है। ये नदी भारत में मध्य प्रदेश और गुजरात राज्यों से होकर बहती है। कई मायनों में दोनों राज्यों के लिए अपने विशाल योगदान के कारण इसे मध्य प्रदेश और गुजरात की जीवन रेखा के रूप में भी जाना जाता है। उज्जैन महाकालेश्वर Jyotirling एक मंदिर है जो शिव को समर्पित है और बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है, जिन्हें शिव का सबसे पवित्र निवास कहा जाता है। मंदिर पवित्र नदी शिप्रा के किनारे स्थित है। पीठासीन देवता लिंगम रूप में शिव को स्वयंभू माना जाता है। हरसिद्धि माता मंदिर, जिसे हर्षल माता मंदिर के नाम से भी जाना जाता है, मुख्य मंदिर मूल रूप से समुद्र के सामने एक पहाड़ी की चोटी पर स्थित था। ऐसा कहा जाता है कि कृष्ण ने अपने जीवनकाल में उनकी पूजा की थी और तब से कोयला डूंगर नामक पहाड़ी पर रह रहे हैं। मंदाकिनी नदी के तट पर स्थित रामघाट उत्तर प्रदेश में सबसे अधिक देखे जाने वाले धार्मिक स्थलों में से एक है। माना जाता है कि इस जिले के कई अन्य स्थानों की तरह पौराणिक महाकाव्य रामायण से एक एपिसोड की मेजबानी की गई है। भरथरी की गुफा या भर्तृहरि की गुफाएं उज्जैन शहर का एक प्रमुख धार्मिक स्थल है। भर्तृहरि की गुफाएं गोरखनाथ मठ के द्वारा प्रबंधित की जाती है। यहाँ पर दो गुफाएं हैं। इनमें से एक गुफा भूमिगत है। भूमिगत गुफा में जाने के लिए बहुत सकरा रास्ता है और नीचे जाने के लिए सीढ़ियाँ बनी हुई है। आप गुफा के नीचे जाएंगे तो नीचे एक बड़ा सा हॉल है और भगवान शिव का शिवलिंग विराजमान है। काल भैरव मंदिर भारत के मध्य प्रदेश में है। ये शहर के संरक्षक देवता काल भैरव को समर्पित है। शिप्रा नदी के तट पर स्थित ये शहर के सबसे सक्रिय मंदिरों में से एक है, जहां रोजाना सैकड़ों भक्त आते हैं। मत्स्य पुराण के अनुसार मंगलनाथ को मंगल का जन्म स्थान माना गया है। प्राचीन काल में ये ग्रह के स्पष्ट दृश्य के लिए प्रसिद्ध था और इसलिए खगोलीय अध्ययन के लिए उपयुक्त था। महादेव या शिव देवता हैं जिनकी पूजा मंगलनाथ के मंदिर में की जाती है।
चिंतामन गणेश भारत के मध्य प्रदेश के उज्जैन में भगवान गणेश का सबसे बड़ा मंदिर है। यह मंदिर फतेहाबाद रेलवे लाइन पर क्षिप्रा नदी के पार बनाया गया है और उज्जैन शहर से लगभग सात किलोमीटर दूर दक्षिण पश्चिम में स्थित है। महर्षि सांदीपनि एक आचार्य थे जिनका जीवन भगवान कृष्ण के साथ घनिष्ठ रूप से जुड़ा हुआ है। वस्तुतः महर्षि सांदीपनि कृष्ण और बलराम के गुरु थे। दोनों भाई अपने मित्र सुदामा के साथ गुरु सांदीपनि के आश्रम में पढ़ने गए। उत्तर प्रदेश, चित्रकूट। चित्रकूट में कामतानाथ मंदिर भगवान कामतानाथ को समर्पित है, जो श्री राम का दूसरा नाम है। चित्रकूट हिंदू भक्तों के लिए अत्यधिक महत्व वाला स्थान है। एक कुंड में भगवान हनुमान के देवता पर गिरने वाले पानी की एक धारा है और इस क्षेत्र में लंगूर हैं। हनुमान धारा उस झरने का नाम है जो एक चट्टान से निकला था जब भगवान राम ने लंका जलाने से लौटने के बाद अपनी पूंछ में लगी आग को बुझाने के लिए इस स्थान पर आए हनुमान को शांत करने के लिए एक तीर चलाया था। जानकी कुंड चित्रकूट के रामघाट से लगभग दो किलोमीटर दूर स्थित है। जानकी देवी सीता का दूसरा नाम है और इस स्थान का नाम उनके नाम पर रखा गया है। कुंड के ठीक पीछे दो मंदिर स्थित हैं, संकट मोचन हनुमान मंदिर और श्री रघुवीर मंदिर। कुंड के उस पार प्रमोद वन है, जिसकी उपस्थिति जगह की शांति को बढ़ाने में एक बड़ी भूमिका निभाती है। चित्रकूट में सबसे लोकप्रिय पर्यटक आकर्षणों में से एक राम दर्शन मंदिर आध्यात्मिक अनुभव से कहीं अधिक प्रदान करता है। जहां तक भगवान राम, देवी सीता और भगवान हनुमान की मूर्तियों का संबंध है, यह मंदिर अन्य मंदिरों के समान ही है। सती अनुसुईया आश्रम चित्रकूट स्थित है। यह इस क्षेत्र के सबसे पवित्र स्थानों में से एक है और इसे चित्रकूट चार धाम का एक हिस्सा माना जाता है। इस स्थान का नाम इस तथ्य से मिलता है कि यह महर्षि अत्रि और उनकी पत्नी महासती अनसुईया के आश्रम के रूप में कार्य करता था। ऐसा माना जाता है कि गुप्त गोदावरी वह स्थान है जहां ताक झांक करने वाले राक्षस मयंक ने सीता पर जासूसी करने की कोशिश की थी, जब वो एक कुंड में स्नान कर रही थी। उसकी हरकत से क्रोधित होकर लक्ष्मण ने उसे डरा दिया और उसे इस गुफा की छत से चिपका दिया। वाराणसी काशी विश्वनाथ मंदिर भगवान शिव को समर्पित सबसे प्रसिद्ध हिंदू मंदिरों में से एक है। मंदिर पवित्र गंगा नदी के पश्चिमी तट पर स्थित है और शिव मंदिरों में सबसे पवित्र बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है। एक बार शिव ने टिप्पणी की कि संपूर्ण संसार माया है। भोजन की देवी पार्वती क्रोधित हो गईं और पृथ्वी पर सभी भोजन को गायब करके भोजन के महत्व को प्रदर्शित करने का निर्णय लिया।
संसार भूख से तड़पने लगा। अंत में शिव पार्वती के पास आए और भोजन के महत्व को स्वीकार करते हुए उनके द्वार पर भोजन की भीख मांगी। पार्वती ने प्रसन्न होकर शिव को अपने हाथों से भोग लगाया और फिर अपने भक्तों के लिए वाराणसी में रसोई बनाई। मंदिर को काशी करवट के नाम से भी जाना जाता है। निर्माण का वास्तविक समय अज्ञात है। हालांकि पुजारियों का दावा है कि इसे लगभग 500 साल पहले राजा मान सिंह के एक अनाम नौकर ने अपनी मां रत्नाबाई के लिए बनवाया था। काल भैरव मंदिर वाराणसी भारत के सबसे पुराने शिव मंदिरों में से एक है। भैरवनाथ वाराणसी में स्थित इस मंदिर का धर्म में बड़ा ऐतिहासिक और सांस्कृतिक महत्व है। शिव का एक भयंकर रूप है और खोपड़ी की माला पहनते हैं और मोर पंखों का एक क्लब रखते हैं। हरिश्चंद्र घाट ऐसा माना जाता है कि वाराणसी के एक पौराणिक राजा हरिश्चंद्र ने सत्य और न्याय की स्थापना के लिए शमशान भूमि पर काम किया था। गंगा सागर में गंगा आरती गर्मियों में सूर्यास्त के बाद रोजाना शाम साढ़े छह बजे और सर्दियों में शाम सात बजे लगभग 45 मिनट तक आरती होती है। स्थल दशाश्वमेध घाट है, जो वाराणसी के सभी घाटों में सबसे पवित्र है। प्रिय दिवंगत और पूर्वजों या पिंड दान के लिए हिंदू धार्मिक श्रद्धांजलि जीवित परिवार के लिए अपने मृतक रिश्तेदार की आत्मा को मुक्ति या जन्म और पुनर्जन्म के कर्म चक्र से मुक्ति प्राप्त करने में मदद करने का एक तरीका है। प्रयागराज त्रिवेणी संगम गंगा, यमुना और पौराणिक सरस्वती नदी का संगम है। त्रिवेणी संगम प्रयाग में स्थित है। संगम के निकट इलाहाबाद का क्षेत्र, इस कारण संगम को कभी-कभी प्रयाग भी कहा जाता है। कदमगिरी पहाड़ी उत्तर प्रदेश राज्य के सबसे पूजनीय स्थानों में से एक है। इस धार्मिक स्थल के तीर्थयात्री अक्सर आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए परिक्रमा करते हैं। अयोध्या राम जन्मभूमि राजा राम का जन्मस्थान है, जिन्हें भगवान विष्णु के सातवें अवतार के रूप में पूजा जाता है। छपैया स्वामीनारायण का जन्म 1781 में छपैया, उत्तर प्रदेश, भारत में घनश्याम पांडे के रूप में हुआ था। सत्रह सौ बानवे में उन्होंने नीलकंठ वर्णी नाम अपनाते हुए 11 वर्ष की आयु में भारत भर में सात साल की तीर्थयात्रा शुरू की। गोरखपुर अन्य नाथ मठों जैसे फतेहपुर शेखावाटी और अस्त बोहर के बीच गोरखनाथ मंदिर को मुख्य नाथ प्रतिष्ठान के रूप में देखा जाता है। मंदिर के भीतर विभिन्न हॉल और कमरे हैं जिनमें विभिन्न देवताओं की पूजा की जाती है। नेपाल काठमांडू पशुपतिनाथ मंदिर काठमांडू का सबसे पुराना मंदिर है। यह निश्चित रूप से ज्ञात नहीं है कि पशुपतिनाथ मंदिर कब बनाया गया था, लेकिन नेपाल महात्म्य और हिमवत खंड के अनुसार यहाँ के देवता ने पशुपति के रूप में वहाँ बहुत प्रसिद्धि प्राप्त की। स्वयंभू काठमांडू शहर के पश्चिम में काठमांडू घाटी में एक पहाड़ी के ऊपर एक प्राचीन धार्मिक परिसर है।
पहाड़ी पर पाए जाने वाले पेड़ों की कई किस्मों के लिए साइट के लिए तिब्बती नाम का अर्थ सबलाइम ट्री है। बौद्धनाथ काठमांडू के पूर्वी भाग में स्थित प्रसिद्ध बौद्ध स्तूप तथा तीर्थस्थल है। ऐसा माना जाता है कि यह विश्व के सबसे बड़े स्तूपों में से एक है। उन्नीस से यह एक यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल है। बुद्धनाथ पंथ के अनुयायी होने के कारण इस स्थल का नाम बौद्धनाथ रखा गया। काठमांडू दरबार स्क्वायर में शहर पर शासन करने वाले मल्ला और शाह राजाओं के महल थे। इन महलों के साथ साथ चौराहों के चारों ओर चौराहा, प्रकट प्रांगण और मंदिर हैं। इसे हनुमान धोखा दरबार स्क्वायर के नाम से जाना जाता है। ये नाम महल के प्रवेश द्वार पर भगवान राम के वानर भक्त हनुमान की मूर्ति से लिया गया है। जनकपुर राजा जनक के राज्य की राजधानी है। जनकपुर वह स्थान है जहाँ सीता माँ का पालन पोषण हुआ था। यह वह स्थान है जहाँ सीता और राम का प्रसिद्ध स्वयंवर हुआ था। बिहार सीतामढ़ी पौराणिक कथाओं में एक पवित्र स्थान है। इसका इतिहास त्रेता युग तक जाता है। भगवान राम की पत्नी सीता एक मिट्टी के बर्तन से निकली, जब राजा जनक बारिश के लिए भगवान इंद्र को प्रभावित करने के लिए सीतामढ़ी के पास कहीं खेत की जुताई कर रहे थे। गया जी पितृ तर्पण विधि में हर दिन पितृ के लिए तर्पण करना चाहिए। तर्पण के लिए आपको कुश, अक्षत, जौ और काला तिल का उपयोग करना चाहिए। तर्पण करने के बाद पितृ से प्रार्थना करें और गलतियों के लिए क्षमा मांगे। महाबोधि मंदिर परिसर भगवान बुद्ध के जीवन और विशेष रूप से ज्ञान प्राप्ति से संबंधित चार पवित्र स्थलों में से एक है। पहला मंदिर तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में सम्राट अशोक द्वारा बनाया गया था और वर्तमान मंदिर पाँचवीं या छठी शताब्दी का है। वेस्ट बंगाल, कोलकाता, कालीघाट कोलकाता शहर में हुगली नदी के पुराने पाठ्यक्रम पर काली के लिए पवित्र घाट था। कहा जाता है कि कोलकाता का नाम कालीघाट मंदिर की कालीकाता देवी शब्द से लिया गया है। प्रिंसेप घाट 1841 में ब्रिटिश राज के दौरान भारत में हुगली नदी के कोलकाता तट के साथ बनाया गया एक घाट है। प्रख्यात एंग्लो इंडियन विद्वान और पुरातनपंथी जेम्स प्रिंसेप की याद में पल्लेडियन पोर्च को डब्ल्यू फिट्सगेरल्ड द्वारा डिज़ाइन किया गया था और 1843 में निर्मित किया गया था। विद्यासागर सेतु, जिसे दूसरे हुगली ब्रिज के रूप में भी जाना जाता है, भारत के पश्चिम बंगाल में हुगली नदी पर एक टोल ब्रिज है, जो कोलकाता और हावड़ा शहरों को जोड़ता है।
दस सडर स्ट्रीट स्थित वह घर, जहां रविंद्रनाथ टैगोर कुछ समय के लिए रुके थे और उन्होंने अपनी सबसे प्रसिद्ध कविताओं में से एक की रचना की थी, आज एक hotel है। जोरासांको ठाकुरबाड़ी, कोलकाता का वह घर जहां रविंद्रनाथ टैगोर का जन्म हुआ था और उन्होंने अपने प्रारंभिक वर्ष बिताए थे, आज एक संग्रहालय है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस में रुचि रखने वाले इतिहास के शौकीनों को निश्चित रूप से कटक के ओडिया बाजार में नेताजी संग्रहालय दिलचस्प लगेगा। नेताजी का जन्म कटक में 23 जनवरी अठारह सौ सत्तानवे को जानकीनाथ भवन में हुआ था, जिसका नाम उनके पिता जानकीनाथ बोस के नाम पर रखा गया था। लोकप्रिय रूप से तारामंडल के रूप में जाना जाता है। तारामंडल का उद्घाटन 2 जुलाई उन्नीस को भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू द्वारा किया गया था। इसमें विज्ञान उपकरणों के डिजाइन और निर्माण के लिए एक इलेक्ट्रॉनिक्स प्रयोगशाला है। एन 1819 फ्रांसिस रॉडन हेस्टिंग्स के अनुरोध पर हेस्टिंग्स की पहली मार्क्विस तत्कालीन बंगाल के गवर्नर जनरल रॉयल इंजीनियर्स अधिकारी विलियम नैर्न फोर्ब्स ने प्रस्तावित कैथेड्रल के लिए एक डिज़ाइन तैयार किया। हालांकि इसे स्वीकार नहीं किया गया क्योंकि इसे बनाना बहुत महंगा समझा गया था। विक्टोरिया मेमोरियल मध्य कोलकाता के मैदान में संगमरमर की एक बड़ी इमारत है, जिसका प्रवेश द्वार क्वींस वे पर है। इसे 1906 और 1921 के बीच तत्कालीन ब्रिटिश सरकार द्वारा बनाया गया था। यह 1876 से 1901 तक भारत की महारानी विक्टोरिया की स्मृति को समर्पित है। राजा राजेंद्र मलिक द्वारा बनाया गया था, जो कला के कार्यों को इकट्ठा करने के जुनून के साथ था। ये घर उनके वंशजों के लिए निवास बना हुआ है और वर्तमान में रहने वाले राजा राजेंद्र मलिक बहादुर का परिवार है। कोलकाता का पारसनाथ या पार्श्वनाथ जैन मंदिर अठारह सौ सड़सठ में रे बद्रीदास बहादुर द्वारा बनवाया गया था। इस मंदिर में सालाना हजारों लोग आते हैं। पारसनाथ जैन मंदिर वास्तव में चार मंदिरों का एक परिसर है। मुख्य मंदिर दसवें तीर्थंकर शीतलनाथ को समर्पित है। प्रतिष्ठा श्री कल्याण सूरीश्वर जी महाराज द्वारा की गई थी। दक्षिणेश्वर काली मंदिर नवरत्न मंदिर है। हुगली नदी के पूर्वी तट पर स्थित मंदिर की पीठासीन देवता भवतारिणी हैं, जो पराशक्ति आद्या काली का एक रूप हैं, जिन्हें आदिशक्ति कालिका के रूप में जाना जाता है। बेलूर मठ रामकृष्ण मठ और रामकृष्ण मिशन का मुख्यालय है, जिसकी स्थापना रामकृष्ण परमहंस के प्रमुख शिष्य स्वामी विवेकानंद ने की थी। गंगासागर में कई एकड़ चमकदार चांदी की रेत और साफ नीला आकाश है। गंगासागर द्वीप देश के सबसे लोकप्रिय हिंदू तीर्थ स्थानों में से एक है।
प्रत्येक वर्ष मकर संक्रांति पर देश भर से बड़ी संख्या में भक्त गंगासागर में गंगा नदी और बंगाल की खाड़ी के अभिसरण पर एक पवित्र डुबकी लगाने के लिए एकत्रित होते हैं। उड़ीसा, भुवनेश्वर लिंगराज मंदिर शिव को समर्पित एक मंदिर है और भारत के ओडिशा राज्य की राजधानी भुवनेश्वर में सबसे पुराने मंदिरों में से एक है। मंदिर भुवनेश्वर शहर का सबसे प्रमुख लैंडमार्क है और राज्य के प्रमुख पर्यटक आकर्षणों में से एक है। पुरी जगन्नाथ मंदिर एक महत्वपूर्ण मंदिर है जो विष्णु के एक रूप जगन्नाथ को समर्पित है, हिंदू धर्म में सर्वोच्च देवत्व की त्रिमूर्ति में से एक। वर्तमान मंदिर का पुनर्निर्माण दसवीं शताब्दी के बाद से परिसर में पहले से मौजूद मंदिरों के स्थान पर किया गया था। साखी गोपाल मंदिर औपचारिक रूप से सत्यबाड़ी गोपीनाथ मंदिर के रूप में जाना जाता है, एक मध्यकालीन मंदिर है जो ओडिशा में पुरी भुवनेश्वर राजमार्ग पर साखी गोपाल शहर में स्थित भगवान गोपीनाथ को समर्पित है। मंदिर कलिंग वास्तुकला शैली में बनाया गया है। हिंदू सूर्य भगवान सूर्य को समर्पित मंदिर परिसर के अवशेषों में विशाल पहियों और घोड़ों के साथ ऊंचे रथ का आभास होता है, जो सभी पत्थर से उकेरे गए हैं। एक बार 200 फीट से अधिक ऊंचा, मंदिर का अधिकांश हिस्सा अब खंडहर में है। आंध्र प्रदेश सलम श्री लक्ष्मी नरसिम्हा स्वामी मंदिर है जो यादाद्री भुवनगिरी के छोटे से शहर यादगिरीगुट्टा में एक पहाड़ी पर स्थित है। मंदिर भगवान विष्णु के अवतार नरसिंह का निवास स्थान है। श्री सेलम मंदिर है जो शिव और पार्वती को समर्पित है। इस मंदिर को शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक और अठारह शक्ति पीठों में से एक के रूप में जाना जाता है। शिव को मल्लिकार्जुन के रूप में पूजा जाता है और लिंगम द्वारा उनका प्रतिनिधित्व किया जाता है। इस मंदिर को हिंदू शास्त्रों द्वारा शानदार रूप से वर्णित किया गया है, जहां भगवान विष्णु काली के युग में निवास करते हैं। तिरुपति बालाजी या श्री वेंकटेश्वर स्वामी मंदिर हिंदू पौराणिक कथाओं के सबसे महत्वपूर्ण स्थलों में से एक है, जो आंध्र प्रदेश के चित्तूर जिले में एक शानदार स्थान रखता है। तमिलनाडु कांचीपुरम वरदराजा पेरुमल मंदिर विष्णु को समर्पित मंदिर है। ये दिव्य देशम में से एक है। माना जाता है कि विष्णु के 108 मंदिरों में 12 कवि संतों या अलवारों ने दर्शन किए थे। ये कांचीपुरम के एक उपनगर में स्थित है जिसे विष्णु कांची के नाम से जाना जाता है। श्रीरंगम कावेरी नदी कर्नाटक और तमिलनाडु राज्यों से होकर बहने वाली प्रमुख भारतीय नदियों में से एक है। कावेरी नदी कर्नाटक राज्य के कोडागू जिले के पश्चिमी घाट में ब्रह्मागिरी रेंज में तलकावेरी से निकलती है।
यह माइलादुथुरई जिले के पूमपुहार में समुद्र तक पहुंचती है। श्री रंगनाथ स्वामी मंदिर के रूप में आमतौर पर दक्षिण में जाना जाता है, भक्तों के लिए एक स्वर्ग है जहां भगवान विष्णु तमिलनाडु के त्रिची में श्रीरंगम के ईथर द्वीप पर रंगनाथ के रूप में अपने उपासकों की शोभा बढ़ाते हैं। श्रीरंगम को भूलोगा वैकुंठम कहा जाता है। रामेश्वरम। रामेश्वरम का दूसरा नाम रामनाथ स्वामी है। रामनाथ स्वामी मंदिर भगवान शिव को समर्पित है। मंदिर बारह Jyotirling मंदिरों में से एक है, जहां शिव की पूजा Jyotirling के रूप में की जाती है, जिसका अर्थ है प्रकाश का स्तंभ। ये चार धाम तीर्थ यात्रा का हिस्सा है। रामेश्वरम मंदिर में सभी भक्तों को Jyotirling के दर्शन कराने से पहले 22 कुंड के जल से स्नान कराया जाता है। तीर्थ स्नान का आरंभ सबसे पहले कुंड में डुबकी लगाने से शुरू होता है। सभी इस मुख्य मंदिर से कुछ ही दूरी पर समुद्र में स्नान करते हैं, जिसे 22 कुंड स्नान कहते हैं। शिव मंदिरों में शैव आगम स्फटिक लिंगम के रूप में भगवान शिव की पूजा करने की अनुमति देता है। शैव आगम कहते हैं, इस महान भगवान शिव की पूजा मिट्टी या रेत, गाय के गोबर या लकड़ी, कांस्य या काले ग्रेनाइट पत्थर से बने लिंगम के रूप में की जा सकती है। लेकिन सबसे शुद्ध और सबसे अधिक मांग वाला रूप क्वार्ट्ज क्रिस्टल है। कन्याकुमारी। विवेकानंद मेमोरियल कन्याकुमारी में एक स्मारक और लोकप्रिय पर्यटक आकर्षण है। स्मारक वावथुराई की मुख्य भूमि पर स्थित है। यह 1970 में स्वामी विवेकानंद के सम्मान में बनाया गया था, जिनके बारे में कहा जाता है कि उन्होंने चट्टान पर ज्ञान प्राप्त किया था। कन्याकुमारी के प्रत्येक आगंतुक के लिए एक यात्रा स्थान सनसेट पॉइंट तीन महासागरों का संगम है, बंगाल की खाड़ी, हिंद महासागर और अरब सागर, जिसे त्रिवेणी संगम के रूप में भी जाना जाता है। ये संगम दृश्यों को और भी खास और लुभावनी रूप से अनूठा बना देता है। देवी कन्याकुमारी एक किशोर लड़की के रूप में महादेवी का एक रूप है। उन्हें धर्म की विभिन्न परंपराओं द्वारा पार्वती या लक्ष्मी का एक रूप होने के लिए वर्णित किया गया है। उन्हें शाक्तों द्वारा देवी भद्रकाली के अवतार के रूप में भी पूजा जाता है और उन्हें श्री बालभद्र, श्री बाला, कन्या देवी और देवी कुमारी जैसे कई नामों से जाना जाता है। मदुराई। अरुलमिगु मीनाक्षी सुंदरेश्वरर मंदिर एक ऐतिहासिक मंदिर है जो भारत के तमिलनाडु के मदुरै शहर पर स्थित है। ये देवी मीनाक्षी शक्ति का एक रूप और सुंदरेश्वर शिव का एक रूप को समर्पित है। कर्नाटका। मैसूर। मैसूर पैलेस, जिसे अम्बा विलास पैलेस के नाम से भी जाना जाता है, एक ऐतिहासिक महल और एक शाही निवास है। यह वाडियार राजवंश का आधिकारिक निवास और मैसूर साम्राज्य की सीट हुआ करता था। देवी चामुंडी के नाम पर चामुंडेश्वरी मंदिर मुख्य पहाड़ी के ऊपर स्थित है।
मुख्य पहाड़ी में ही 1008 सीढ़ियों की एक प्राचीन पत्थर की सीढ़ी है जो इसके शिखर तक जाती है। शिखर के लगभग आधे रास्ते में भगवान शिव के बैल नंदी वाहन की मूर्ति है। वृंदावन गार्डन एक उद्यान है। ये कृष्णाराजसागर बांध से सटा हुआ है जो कावेरी नदी पर बनाया गया है। इस उद्यान को बनाने का काम 1927 में शुरू किया गया था और 1932 में पूरा किया गया था। प्रति वर्ष करीब दो मिलियन पर्यटकों द्वारा देखा जाने वाला यह उद्यान श्रीरंगपटना के प्रमुख आकर्षणों में से एक है। शास्त्रों के अनुसार ये वो जगह है जहां सबरी ने श्री राम को जामुन खिलाए थे। अभी यहाँ पे माँ सबरी के नाम का आश्रम है। पर्वत को महाकाव्य रामायण में वर्णित वानर साम्राज्य किष्किंधा का स्थान माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि भगवान हनुमान का जन्म इसी स्थान पर हुआ था। भगवान हनुमान को अंजने के नाम से भी जाना जाता है, इसलिए इस पहाड़ी को अंजनाद्रि का नाम दिया गया है। पहाड़ी की चोटी पर भगवान हनुमान को समर्पित एक मंदिर है। किष्किंधा वानरों का साम्राज्य है। ये संस्कृत महाकाव्य रामायण में बाली के छोटे भाई राजा सुग्रीव द्वारा शासित है। हिंदू महाकाव्य के अनुसार यह वह राज्य था जिस पर सुग्रीव ने अपने सलाहकार हनुमान की सहायता से शासन किया था। महाराष्ट्र पंढरपुर चंद्रभागा नदी महाराष्ट्र राज्य के अमरावती जिले की महत्वपूर्ण नदियों में से एक है। ये पूर्णा नदी की सहायक नदी भी है और ताप्ती पूर्णा नदी प्रणाली का एक हिस्सा है। चंद्रा नदी लाहौल और स्पीति जिले में मुख्य हिमालय श्रृंखला के आधार से दक्षिण की ओर बहती है और कीलोंग के बहाव में भागा नदी में मिल जाती है। विठोबा मंदिर, जिसे आधिकारिक तौर पर श्री विट्ठल रुक्मिणी मंदिर भी कहा जाता है, यह विठोबा भगवान विष्णु या कृष्ण के एक रूप और उनकी पत्नी राखुमाई के लिए पूजा का मुख्य केंद्र है। मंदिर का निर्माण होयसल साम्राज्य के राजा विष्णुवर्धन ने 1108 1152 सीई के बीच ऐतिहासिक व्यक्ति पुंडलिक द्वारा आश्वस्त होने पर किया था। श्री वैजनाथ मंदिर एक प्राचीन शिव मंदिर है। ये बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है। माना जाता है कि यह मंदिर करीब तीन हजार साल पुराना है। वैजनाथ मंदिर एक छोटी सी पहाड़ी पर पत्थर से बना है और एक दीवार से घिरा हुआ है जो इसे चारों तरफ से बचाता है। औंधा नागनाथ मंदिर बारह प्रसिद्ध ज्योतिर्लिंगों में से आठवां Jyotirling है जिसे नागेश्वरम के नाम से भी जाना जाता है। परंपराओं में बारह ज्योतिर्लिंगों को जाना जाता है। Jyotirling भगवान शिव का भक्तिपूर्ण प्रतिनिधित्व है। घृष्णेश्वर Jyotirling मंदिर, जिसे कभी-कभी घरनेश्वर या घुष्मेश्वर मंदिर कहा जाता है, भगवान शिव को समर्पित मंदिरों में से एक है, जिसका उल्लेख शिव पुराण में मिलता है।
घृणेश्वर शब्द का अर्थ है करुणा के स्वामी। मंदिर की शैव परंपरा में एक महत्वपूर्ण तीर्थ स्थल है, जो इसे बारहवां Jyotirling मानता है। एलोरा एक यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल है। ये दुनिया के सबसे बड़े रॉक कट हिंदू मंदिर गुफा परिसरों में से एक है। गुफा 16 में दुनिया का सबसे बड़ा एकल अखंड चट्टान उत्खनन, कैलाश मंदिर, भगवान शिव को समर्पित एक रथ के आकार का स्मारक है। शिरडी के साईं बाबा, जिन्हें संत माना जाता था, साईं बाबा ने स्वयं की प्राप्ति के महत्व का प्रचार किया और विनाशकारी चीजों के प्रति प्रेम की आलोचना की। उनकी शिक्षाएं प्रेम, क्षमा, दूसरों की मदद करने, दान, संतोष, आंतरिक शांति और भगवान और गुरु के प्रति समर्पण के नैतिक कोड पर ध्यान केंद्रित करती हैं। शनि भगवान की स्वयंभू मूर्ति काले रंग की है। यह मूर्ति संगमरमर के एक चबूतरे पर धूप में ही विराजमान है। लगभग तीन हजार जनसंख्या के शनि शिंगणापुर गांव में किसी भी घर में दरवाजा नहीं है। कहीं भी कुंडी तथा कड़ी लगाकर ताला नहीं लगाया जाता। भीमाशंकर सह्याद्री पर्वत के घाट क्षेत्र में स्थित है। भीमाशंकर मंदिर पूरे भारत में स्थित बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है। भीमाशंकर मंदिर का गर्भगृह निचले स्तर पर है और यह पुराने और नए नागर शैली के दोनों भवनों से बना है। ये प्राचीन विश्वकर्मा मूर्तिकारों की असाधारण शिल्प कौशल को प्रदर्शित करता है। नासिक गोदावरी गंगा नदी के बाद भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी है और भारत के तीसरे सबसे बड़े बेसिन में बहती है, जो भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र का लगभग 10 प्रतिशत है। इसका स्रोत त्र्यंबकेश्वर, नासिक, महाराष्ट्र में है। ये भारतीय उपमहाद्वीप में सबसे बड़ी नदी घाटियों में से एक है। पंचवटी नासिक शहर में पवित्र नदी गोदावरी के बाएं किनारे पर स्थित है। कुछ बहुत पुराने और ऊंचे बरगद के पेड़ हैं, जिनके बारे में माना जाता है कि वे पांच बरगदों से उगे हुए थे, जिन्होंने इसका नाम पंचवटी रखा। पंचवटी नाम पंच शब्द से लिया गया है, जिसका अर्थ है पांच और वटी जिसका अर्थ है बरगद का पेड़। भारत में सबसे प्रसिद्ध तपोवन भारत के उत्तराखंड में गंगा के प्राथमिक स्रोतों में से एक गंगोत्री ग्लेशियर के ऊपर का क्षेत्र है। शिवलिंग चोटी के तल पर एक बंजर क्षेत्र, गुफाओं, झोपड़ियों आदि में रहने वाले कई साधुओं का मौसमी घर है। श्री त्र्यंबकेश्वर Jyotirling मंदिर त्र्यंबक शहर में एक प्राचीन मंदिर है। ये भगवान शिव को समर्पित है और उन बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है जहां हिंदू वंशावली त्र्यंबकेश्वर, महाराष्ट्र में दर्ज है। पवित्र गोदावरी नदी का उद्गम त्र्यंबक के पास है। गुजरात सोमनाथ मंदिर, जिसे सोमनाथ मंदिर या देवपाटन भी कहा जाता है, ये सबसे पवित्र तीर्थ स्थलों में से एक है और शिव के बारह Jyotirling मंदिरों में से पहला माना जाता है।
ये स्पष्ट नहीं है कि सोमनाथ मंदिर का पहला संस्करण कब बनाया गया था। ये पौराणिक कथाओं के अनुसार पवित्र माना जाता है और कई शवों के दाह संस्कार के बाद बची राख और अस्थियों को यहाँ दामोदर कुंड में स्नान और विसर्जित करना पसंद करते हैं, इस विश्वास के कारण कि दिवंगत आत्माओं को यहाँ मोक्ष मिलेगा। JTC Holidays Private Limited, Rajkot. Contact nine six eight seven eight nine five thousand या नौ दो दो सात छः शून्य शून्य आठ नौ शून्य।